आज के बाद अब अंधविश्वासी कहना बंद कर देना, वरना नंगा कर दिया जाएगा।
बागेश्वर सरकार ने LIVE दिखाया चमत्कार, पत्रकार रह गए हक्के बक्के। देश भर के टीवी पत्रकार थे मौजूद। bageshwar dham वाले बाबा dhirendra krishna shastri इन दिनों विवादों में हैं। उन पर नागपुर से भाग जाने का आरोप लगा, जिसके बाद बाबा ने LIVE हजारों लोगों के सामने अपने चमत्कार दिखाए। बाबा क्यों विवाद में हैं, क्या चमत्कार दिखाया, हम आपको बताएंगे। उससे पहले आपसे गुजारिश है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। bageshwar dham वाले बाबा पर आरोप लगाया गया कि वे अंधविश्वास फैलाते हैं, भूत प्रेत का नाम लेकर लोगों को गुमराह करते हैं। महाराष्ट्र में किसी ने dhirendra shastri को अपनी ताकत दिखाने को कहा तो बाबा भाग खड़े हुए, ऐसा आरोप लगा। पहले तो मीडिया के सामने बाबा ने अपना पक्ष रखा कि वे नागपुर से जल्दी क्यों गए थे। दिव्या दरबार के सौजन्य से देखिए आप ये वीडियो।
नागपुर में पहले उस पूरे विषय को हम क्लियर कर देते हैं और इसको जरूर उन तक पहुंचा दीजिए। हमारे पास तो उनकी चुनौती बाद में आई है, हमारी बात आपसे प्रार्थना पूरी मीडिया से। पहली बात तो ये प्रत्येक मीडिया वाले और प्रत्येक व्यक्ति और जो भी वो अमुक हैं तथाकथित, उनसे I request कि हम बीच में कथा छोड़कर भागे ये बोलना बंद कर दें। हमारी कथा सात दिन तक की ही थी, उसका स्क्रीनशॉट तीन तारीख का news पर bageshwar dham ऑफिशियल पेज पर तीन जनवरी को पहले से ही डेट घोषित कर दी थी कि हम केवल सात दिन की कथा करेंगे, क्योंकि हमारे गुरुदेव का जन्मोत्सव था और आगामी सभी कथाएं सात सात दिन की दो दो दिन घटाई गई, क्योंकि फरवरी में हमारे यहाँ यज्ञ है। दूसरी बात, हमने दो दिन का दिव्य दरबार लगाया, तब वो क्यों नहीं आए? तीसरी बात, हमने सात दिन की कथा की एक भी व्यक्ति को चुनौती की बात लेकर या लेटर लेकर क्यों नहीं भेजा? इसका मतलब वह भगोड़ा और वह छोटी मानसिकता के लोग हैं। आने के बाद तो कोई भी भौंक सकता। अब यहाँ पर पहले नौ दिन की कथा थी, पच्चीस तारीख तक, यहाँ भी बता देते हैं तेईस तारीख तक है। हम तेईस को चले जाएं, फिर आप चौबीस को कहो कि हमने चुनौती दी इसीलिए पंडाल छोड़कर बागेश्वर सरकार भाग गए, ठटरी के बरे। पहली बात क्लियर। दूसरी बात, हम दंगा या हमारी भाषा बहुत सीमित और सुरक्षित है, पर हम शस्त्र शास्त्र दोनों जानते हैं, क्योंकि हम सनातनी हैं। तो हमारे सनातन में शस्त्र शास्त्र दोनों की मर्यादा ठीक से आती है, तो हमें बालाजी ने चुना ही इसीलिए। दूसरी बात, दो दिन का दरबार लगा, आप आए नहीं, आपने कोई हमारे पास जानकारी नहीं भेजी, आने के बाद आपने भेजी। दूस, तीसरी दूसरी बात, हमारे बागेश्वर बालाजी के दरबार में न बुलावा है, न दावा है, न दक्षिणा है, फिर बवाल क्यों?
फिर बवाल क्यों? हम बुलाते नहीं कि आप आओ किसी को भी।
लेकिन मीडिया में bageshwar dham वाले बाबा के चमत्कार पर सवाल उठने लगे। तब बाबा ने रायपुर में देश भर के टीवी पत्रकारों के सामने लाइव डेमो देकर अपने चमत्कार को साबित कर दिया। दिव्या दरबार के सौजन्य से आप भी ये वीडियो देखें।
पत्रकारों में जिनके चाचा का नाम भृगुनाथ तिवारी हो वो आ जाए। आपके चाचा का नाम भृगुनाथ तिवारी
जी, मेरे चाचा का नाम भृगुनाथ तिवारी है और वो भोपाल में रहते हैं, अभी मथुरा में है।
आज लेकिन हमने लास्ट अनुमति ली है अपने बालाजी से। क्या तुमने पहले बताया? लोगों को अंधविश्वास में तो नहीं ढकेल रहा है, महापाप पड़ेगा अगर तुमने बताया हो।
गुरुजी, मैं तीन दिन से बल्कि सच्चाई को एबीपी news में दिखा रहा हूं। मैंने कोई अंधविश्वास फैलाने का और बताने का काम नहीं किया है। मैं यहीं से आपके दरबार से जनता।
तो क्या तुम्हारे भाई का नाम राघवेंद्र तिवारी है?
जी गुरुजी, एक पत्रकार होने के नाते नाते मैं ये कह रहा हूं, आचार्य dhirendra shastri की जय, क्योंकि मैं जो सुन रहा हूं, मैं देख रहा हूं, ये चमत्कार नहीं है।
क्या तुम्हारे भाई ने अभी मकान बनवाया है?
जी, गृह प्रवेश किया है दो दिन पहले।
क्या तुम्हारी भतीजी का नाम अभिषी है?
जी गुरुजी।
आज के बाद अब अंधविश्वासी कहना बंद कर देना, वरना नंगा कर दिया जाएगा। हम हनुमान जी के सेवक हैं, ललकार कर करते हैं।